Hello everyone, welcome back to my channel Shreya kitchen में आपका स्वागत है। आज मैंने बनाया है aloo dum, हरे मसालों से बनाकर तैयार किया है मैंने aloo dum. आप देख सकते हैं, देखने में भी बिल्कुल हरा लग रहा है। मैंने इसमें कोई भी सूखा मसाला नहीं डाला है। ठंड के मौसम में ये रेसिपी आप ज़रूर ट्राई करिए और इसको बनाना बहुत ही आसान है, बहुत ही कम टाइम में बनाकर आप तैयार कर सकते हैं। और आप इसे सुबह के नाश्ते में, शाम की चाय के साथ भी खा सकते हैं। अगर आप इसको रोटी या पराठे के साथ खाएंगे तब भी ये खाने में बहुत टेस्टी लगेगा। तो ये रेसिपी बनाने के लिए सबसे पहले क्या करना है, आलू को बॉयल कर लेना है। यहाँ पर देखिए मैंने आलू को बॉयल कर लिया था। बॉयल करने के बाद इसका छिलका जो है हटा देना है। बहुत ज़्यादा नहीं आलू को बॉयल करना है, नहीं तो वो फ्राई करते टाइम टूटने लगेगा। तो मैं सबसे पहले इसका सारा छिलका हटा लूँगी, जितने भी आलू हैं इस तरीके से। बहुत ही टेस्टी बनता है। तो आप वीडियो को फुल वॉच करें। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। तो ये देखिए मैंने सारा छिलका हटा लिया है। अब हम इसे क्या करेंगे, काट लेंगे। तो बस इसको इस तरीके से दो टुकड़ों में ऐसे आधा आधा कर लेना है, ज़्यादा छोटा इसको नहीं काटना है। तो सारा आलू मैंने काट के रख लिया है। और यहाँ पर मैंने लिया है धनिया, हरा धनिया लिया है, हरी मिर्च और थोड़ा सा लहसुन। इसको हम क्या करेंगे, ग्राइंड कर लेंगे, इसका एक पेस्ट रेडी करेंगे। तो यहाँ पर मैंने मिक्सी जार में इसको डाल दिया है और थोड़ा सा नमक भी डाल के साथ में ही ग्राइंड कर लेंगे। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले गैस की फ्लेम ऑन कर लेंगे। कढ़ाई रख दिया है मैंने। कढ़ाई में ऑयल डालेंगे। ऑयल को अच्छे से गर्म कर लेना है। यहाँ पर ऑयल गर्म होने के बाद थोड़ा सा पंचफोड़न डाल दिया है मैंने। उसके बाद जो आलू काट के रखे थे उसे भी डाल देंगे और इसको फ्राई करेंगे। तो इसको आप हाई फ्लेम पर फ्राई करिए, बीच-बीच में ऐसे चलाते रहेंगे क्योंकि पहले से ही बॉयल है तो इसको ज़्यादा पका पकाने की ज़रूरत नहीं है। तो आप इसको ऐसे ही हाई फ्लेम पर थोड़ा सा फ्राई कर लीजिए और बीच-बीच में चलाते भी रहेंगे ताकि नीचे से जले ना। आप चाहें तो सूखे मसाले भी इसमें डाल सकते हैं, लेकिन एक बार हरे मसाले से बनाकर आप तैयार करिए aloo dum, बहुत ही बहुत ही टेस्टी लगेगा। इसके बाद हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा काली मिर्च पाउडर। ये देखिए मैंने बहुत ही ज़रा सा डाला है, ज़्यादा नहीं डालना है, बहुत ही थोड़ा सा डालना है आपको काली मिर्च पाउडर। तो आलू भी फ्राई हो गया है। तो अब हमने जो पेस्ट बना करके रखा था हरी मिर्च, धनिया और लहसुन का, उसे भी इसमें डाल देंगे। और ये पेस्ट भी डालने के बाद कम से कम दो से तीन मिनट, ज़्यादा नहीं, दो से तीन मिनट आप इसको ऐसे ही आलू के साथ फ्राई कर लीजिए, भून लीजिए इसको। तो ये देखिए पेस्ट भी मैंने डाल दिया है। अब इसको आलू के साथ अच्छे से मिक्स कर लेना है।
तो ये देखिए, देखने में भी कितना अच्छा लग रहा है और खाने में भी बहुत अच्छा लगता है। और इसे बनाना भी बहुत आसान है, बहुत ही कम टाइम में आप बनाकर इसको खा सकते हैं। तो ये अब रेडी भी हो गया है, आप इसे खा सकते हैं। तो मैं इसे एक प्लेट में निकाल करके आपको दिखा रही हूँ। तो aloo dum हमारा रेडी है। आप भी इस तरीके से एक बार ज़रूर ट्राई करिए और वीडियो पसंद आए तो चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।